Hi girls, welcome back to my channel Blushing Beauty. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब हैप्पी होंगे, ब्यूटीफुल होंगे एंड सेफ होंगे। सो, ये वाली वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। लास्ट मैंने एक वीडियो शेयर करी थी tips for jab ladke wale dekhne aaye. Ladke wale dekhne aaye तो कौन से tips को फॉलो किया जाए, तो इसका मैं पार्ट 2 लेके आई हूँ आपके लिए। लास्ट वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। आज मैं इस वीडियो में पार्ट 2 आपके साथ शेयर कर रही हूँ। Ladke wale dekhne aaye तो कौन कौन सी चीज़ें आपको मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है, इससे आप एक अच्छा रिश्ता पा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा आपकी इमेज ना फर्स्ट डे से ही ऊपर बन जाएगी। मतलब पहले दिन आप ये कर लेंगे तो इससे आपकी ये एक होता है ना, first impression is the last impression, तो पहला इंप्रेशन अच्छा रहेगा तो ज़िंदगी भर आपकी वैल्यू ही वैल्यू होगी। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, अपना छोटा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आपकी personal bridal guide Blushing Beauty. अगर आपकी कोई भी ब्राइडल क्वायरी हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी आईडी है blushing beauty four two. Girls में सारी ब्राइड से रिलेटेड वीडियो बनाती हूँ, bridal trousseau for bridal packing, pre bridal skin care, bridal grooming tips, each and everything मैं शादी से रिलेटेड, दुल्हन से रिलेटेड बनाती हूँ। अगर आपने मेरी वीडियोस नहीं देखी तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाके ज़रूर देखिएगा। मैं उम्मीद करती हूँ उनमें से कुछ वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो आइए टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को करते हैं proceed. Number 1, colour combination for clothes. Girls, जब भी आपको ladke wale dekhne aaye तो आपको ध्यान रखना है जो भी आप कपड़े पहनने वाले हैं उसके लिए आपका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा परफेक्ट होना चाहिए। अब ऐसा भी नहीं करना है कि गर्ल्स ladke wale आपको देखने आए हैं और आपने सिल्वर कलर का या गोल्डन कलर का या फिर बहुत ही ज़्यादा चमकता धमकता कोई भी कपड़ा पहन लिया है, वो आपकी इमेज को डिसेंट नहीं दिखाएगा, वो बहुत ज़्यादा अजीब लगेगा, ऑकवर्ड लगेगा। आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। अगर आप एक लड़की हैं तो ये चीज़ आज ही से सीख लीजिए। आपको समय सिचुएशन देख के कपड़े पहनने हैं। अगर कोई ट्रेडिशनल जगह है तो उस हिसाब से पहनने हैं, शादी ब्याह पार्टीज़ में उस हिसाब से पहने, तो जैसा भी सिचुएशन है उसके हिसाब से कपड़े पहनिए। तो ladke wale jab dekhne aaye तो डिसेंट कपड़े पहनिए, लाइट कलर के सिलेक्ट कीजिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि एकदम लाइट लीजिए, अगर आपको डार्क पहनने का मतलब मन है तो आप डार्क भी पहन सकते हैं। मेरा मतलब है बहुत ज़्यादा चमकीले नहीं पहनने हैं। टू जो होने वाली है बहुत ज़्यादा खास। गर्ल्स आप ध्यान रखिएगा, लिपस्टिक हम गर्ल्स की बहुत ज़्यादा फेवरेट होती है, हर लड़की को लिपस्टिक बहुत ज़्यादा पसंद होती है, तो आप ये गलती बिल्कुल मत करिएगा। अगर आपको ladke wale dekhne aaye हैं, आपने बिल्कुल ही मेहरून डार्क कॉफ़ी कलर या प्रॉपर रेड लगा लिया है, ये आपकी एक इमेज को, ऐसा नहीं आप ब्यूटीफुल तो बहुत ज़्यादा लगेंगे, रेड डार्क कलर्स में जब हम लिपस्टिक में होते हैं बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और एलिगेंट लुक देता है, लेकिन वो चीज़ सिचुएशन पे नहीं जाएगी। आप अपने कपड़ों से मिलता जुलता लाइट शेड लगाइए, अगर रेड भी लगा रहे तो थोड़ा लाइट में रेड लगाइए, एकदम डार्क जो ब्लड रेड होता है वो अवॉइड कीजिएगा गर्ल्स, इस बात का भी खास ख्याल रखिएगा। टिप आप ध्यान रखिएगा, try to wear Indian, Indian wear. अब इंडियन वियर में आपके पास बहुत ज़्यादा वैरायटी, ऐसा नहीं कि कम वैरायटी हो, आपके पास बहुत सारी है। सूट साड़ी पहन सकते हैं आप, प्लाजो पहन सकते हैं आप, कुर्ता सलवार पहन सकते हैं एंड आप बहुत सारी चीज़ें पहन सकते हैं। अब आप ऐसा भी मत कीजिए कि आपने घाघरा पहन लिया और उसके बाद जा रहे हैं तो ये भी नहीं अच्छा लगेगा। आप बेसिकली अगर आप मॉडर्न हैं, आप साड़ी को नहीं चाह रहे हैं पहनना, तो आप सूट या प्लाजो पहन लीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा डिसेंट लुक देने वाला है। इसका कलर कॉम्बिनेशन अच्छा से सेलेक्ट कीजिएगा जिसमें आप ब्यूटीफुल लगें, डिसेंट लगें। नंबर फोर, इस बात में आपको खास ख्याल रखना है क्लोथ की फैब्रिक क्वालिटी का, मतलब कपड़ा कैसा है। एक देखिए, एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। एक कपड़े होते हैं दो तरह के, एक होते हैं जब हम देखते हैं तो उसको हम अट्रैक्ट होते हैं ना, हमारी आंखें वो अट्रैक्ट करती हैं। एक होती है अट्रैक्ट नहीं करती है, ऐसा लगता है एकदम फीका, जान ही नहीं है इसमें, बिल्कुल लो क्वालिटी का। दूर से ही देख के पता चलता है कि अरे इनने कितने अच्छे कपड़े पहने हैं, और दूर से ही देख के पता चल जाता है कितने मतलब लो क्वालिटी के कपड़े पहने, इनका ड्रेसिंग सेंस अच्छा नहीं है। ये सारी बातें जब हम बोलते हैं तो आप भी समझ पा रहे होंगे, कहीं ना कहीं आपने भी मन में सोचा होगा। हम आए दिन लोगों के कपड़े देख के मन में ये ख्याल लाते हैं इनके कपड़े कितने अच्छे हैं कितने अच्छे नहीं हैं। तो इस बात का भी आपको खास ख्याल रखना है। ये एप्लीकेशन अपने ऊपर अप्लाई करना है। जब आप कपड़े सेलेक्ट करेंगे तो क्लोथ की जो फैब्रिक है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। ऐसा लगना चाहिए कि आपने एक अच्छे ब्रांडेड नहीं कहूँगी, अगर आप ब्रांडेड अफोर्ड कर सकते हैं तो लीजिए, नहीं अफोर्ड कर सकते तो भी आप नॉर्मल ले सकते हैं, लेकिन वो लगने चाहिए अच्छी क्वालिटी के क्लोथ्स। अगर आप साड़ी पहन लें तो ऐसा मत कीजिएगा ज़्यादा कढ़ाई वाली साड़ी पहन लें, साड़ी लीजिएगा एज सिंपल एज पॉसिबल, मतलब एकदम सिंपल आप पहनेंगे तो ज़्यादा अच्छा लुक आने वाला है। क्योंकि शादी से पहले आप सिंप्लिसिटी को अपना दिखाइए, शादी के बाद आप मेकअप में अपना लुक को चेंज कर सकते हैं। बात करते हैं टिप नंबर फाइव की। टिप नंबर फाइव बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है उन लड़कियों के लिए जिन्हें मेकअप बहुत पसंद है। गर्ल्स, मुझे भी मेकअप बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी आप देख पा रहे होंगे मैंने मेकअप किया हुआ है। एंड गर्ल्स, मैं आपको बता दूँ, अगर लड़की वाले देखने आने वाले हैं तो आप आई मेकअप मत कीजिएगा जैसा मैंने किया, बिल्कुल भी ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि एक सिचुएशन पे किया जाता है। आप जब लड़के वाले देखने आएंगे तो आप कोई ना ही फंक्शन में जा रहे, ना ही कोई पार्टी में जा रहे, just a normal get together है, एक नॉर्मल सी मीटिंग है आपकी और उनकी फैमिली की, आपकी फैमिली की और उनकी फैमिली की। तो आप उसमें एकदम डार्क सा आई मेकअप कर लेंगे वो अच्छा नहीं लगेगा। आप आई मेकअप करेंगे तो न्यूड शेड का कीजिएगा, वरना अवॉइड कीजिएगा। अगर आप नहीं भी करेंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको शौक है करने का तो आप न्यूड शेड का कीजिएगा, एकदम लाइट जो कि ज़्यादा विजिबल ना हो। टिप नंबर सिक्स होने वाली बहुत ज़्यादा यूज़फुल। गर्ल्स, अगर आप बहुत ज़्यादा ओपनली बात करने की रखते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड हैं तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा, जब भी आपको लड़के वाले देखने आ रहे हैं पहली मीटिंग में ही आपको ज़्यादा फ्रैंक नहीं हो जाना है। मान लीजिए आप पहली मीटिंग में ही फ्रैंक हो जाते हैं तो लड़के वाले, अगर आपका अरेंज मैरिज हो रहा है तो वो उनकी फैमिली आपको नहीं जानते होंगे और वो अपने माइंड में ये अज्यूम कर सकते हैं कि ये तो अभी ही इतना फ्रैंक है तो बाद में कितना होगा। आप अपनी जगह सही होंगे लेकिन सामने वाले की हम थिंकिंग को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, सामने वाला क्या सोचता है ये हमें नहीं पता। तो इस बात का भी खास ख्याल रखिएगा, आप पहली बार में एकदम से खुल के बात मत कीजिएगा। नंबर सेवन होने वाली बहुत ज़्यादा यूज़फुल गर्ल्स, ये आपके लिए भी यूज़फुल है और ये लड़के वालों के लिए भी यूज़फुल है, क्योंकि इसमें आपको बता देती हूँ, आप कोशिश कीजिएगा उनकी फैमिली और उनके साथ कंफर्टेबल होने की। अगर आपकी पहली मीटिंग है तो आप कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा कंफर्टेबल। कंफर्टेबल मतलब ये नहीं कि आप फ्रैंक हो जाए, कंफर्टेबल का मतलब है आप सही से बातचीत कर पा रहे हैं, सही से उठ बैठ पा रहे हैं, हर तरीके से कंफर्टेबल, साथ में कॉफ़ी पी पा रहे हैं, खा पी पा रहे हैं, ये सारी चीज़ में कंफर्टेबल होना। कंफर्टेबल का मतलब फ्रैंक से नहीं है, आप अपनी बात अपने उनके सामने रख पा रहे हैं नहीं, ये चीज़ें आप देखिएगा। और ये चीज़ ज़रूर देखिएगा कि जब भी आप अपनी बात रखते हैं कोई आपकी बात तो नहीं काटी जा रही है, आपकी आवाज़ को दबा तो नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि ऐसा ना हो कि देखिए कई केसेस में ऐसा होता है, अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं और अगर लड़की वाले रिच फैमिली से होते हैं तो वो अपने आप को ज़्यादा अहमियत देते हैं, रिच फैमिली वाले ज़्यादा अहमियत देते हैं और उनको आवाज़ दबा दी जाती है। गर्ल्स इस बात को पर्सनली मत लीजिएगा, बहुत सारे अच्छे लोग भी होते हैं यहाँ, middle class, upper class, lower class का कोई भी नहीं है, सब इक्वल होते हैं। लेकिन मैं सिर्फ ये बता रही हूँ, जब भी आप अपनी बात रखें तो सामने वाला आपकी बात ना दबा दे, आपकी बात की इम्पोर्टेंस होनी चाहिए। अगर ये पहले दिन है तो ये आगे भी रहेगी, और पहले दिन ही नहीं है तो आगे क्या रहेगी, बस इतना ही कहना चाह रही हूँ। नंबर एट बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, आप किसी भी बात पे झूठ नहीं बोलिएगा, आपको किसी भी चीज़ का झूठ नहीं बोलना है। देखिए आपकी लव मैरिज हो चाहे अरेंज मैरिज हो, अगर आप पहले दिन ही चीज़ें क्लियर कर देंगे तो आपकी जो एक रिलेशनशिप शुरू होगी, फैमिलीज़ का मेल जोल होगा, वो एकदम परफेक्ट होगा। अगर आप पहले दिन किसी बात पे झूठ बोल सकते हैं तो आप खुद सोचिए कुछ सालों के बाद क्या वो झूठ खुलेगा नहीं? झूठ खुलेगा, फिर आपको प्रॉब्लम फेस करनी होगी। तो कोशिश कीजिए आप पहले दिन कोई भी झूठ ना बोलें, आप सच्चाई बताइए, जो भी है सच बताइए। अगर उन्हें एक्सेप्ट करना होगा तो करेंगे, नहीं करना होगा तो नहीं करेंगे। आप सही का साथ दीजिएगा हमेशा। नंबर नाइन, ये तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन सी चीज़ है। हम बैठे होते हैं ऐसे, या तो ऐसे बैठे होंगे गर्ल्स, या तो बिल्कुल ऐसे ही देख रहे होंगे, तो दोनों ही चीज़ें बिल्कुल अच्छी नहीं हैं। अब आप समझ पा रहे होंगे मैं आई कांटेक्ट की बात कर रही हूँ। जब भी हम कहीं भी जाते हैं, उठते बैठते हैं, हमारा हज़ारों लोगों के साथ आई कांटेक्ट होता है, बट आप आई कांटेक्ट को सही तरह से, अगर आप एक लड़की हैं तो जानती होंगी, आई कांटेक्ट दो तरीके का होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। नेगेटिव वाला अच्छा नहीं होता है, मतलब आप कंटिन्यूअसली देखे ही जा रहे हैं, एकदम देखे ही जा रहे हैं, मतलब ये चीज़ अच्छा नहीं दर्शाएगी। आप मतलब जो भी आपके ladke wale aaye हैं, लड़का आया है, जो भी मेल आपसे शादी करने के लिए आया है, रिश्ते के लिए आया है, उनको कॉन्टीन्यूसली आप देखे जा रहे हैं, वो भी नहीं अच्छा लगेगा। माना कि वो देखने आए हैं, आप भी मिलने गए हैं, बट कॉन्टीन्यूसली आप नहीं देख सकते। और ऐसा भी नहीं करना है कि सिर्फ आप ज़मीन पे ही नज़रें झुका के रखे बैठे हुए हैं, नज़रें झुका के रखे होंगे तो इससे आपका मोटिवेशन भी लूज़ हो जाएगा, आप नर्वस लगेगा और उन लोगों को भी लगेगा कि बिल्कुल ही मतलब नर्वस है। आप बोल्ड दिखाइएगा अपने आप को, बोल्ड, जितना बोल्ड दिखाएंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड बोल्डनेस बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है, सबको पसंद आती है। नंबर टेन, ये तो गर्ल्स की बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है एंड गर्ल्स की ये चीज़ ही नोटिस की जाती है।
एक लड़की बात कैसे करती है, कितना इम्प्रेसिवली वो अपनी बातों को शेयर करती है। तो ये चीज़ अगर आपको नहीं आती तो आज से ही सीखिए इस चीज़ को, क्योंकि गर्ल्स आप किस तरह से बात करते हैं, कितना इम्प्रेसिवली अपनी चीज़ें दूसरों के सामने रखती हैं, अपनी बात कैसे मनवाती हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक शादी के लिए। तो आप इस बात का भी खास ख्याल रखिएगा। टू मच मेकअप आप अवॉइड कीजिएगा, ऐसा मत कीजिएगा। अगर आपके मतलब डार्क सर्कल्स, पिंपल्स भी हैं तो आपने बहुत सारी लेयर्स फाउंडेशन की लगा ली और पैची पैची लग रहा है फिर आप चले गए, ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। अगर आपके डार्क सर्कल हैं तो आप हल्का सा फाउंडेशन लगा के उसे कवर कीजिएगा सीसी क्रीम से या हल्का सा फाउंडेशन। अब ऐसा नहीं करना है कि आपने बिल्कुल ही, आप जो है बिल्कुल ही मेकअप करके बदल दिया, तो ये चीज़ बिल्कुल गलत लगती है, बहुत ही ज़्यादा गलत इम्पैक्ट डालती है। और आपको क्या लगता है सच्चाई बाद में नहीं आएगी। आप जैसी भी हैं, जैसी भी हैं, आप अपनी वैल्यू के साथ, अपने रिस्पेक्ट के साथ उनको वैसे ही दिखाइए जैसी आप हैं। ऐसा नहीं है ना कि आप सिंपल हैं और आपने बहुत ज़्यादा मेकअप करके दिखा दिया, आप बहुत ज़्यादा मेकअप कर दिया बिल्कुल सिंपल आ गई, ऐसा नहीं करिए। अगर आपको मेकअप का शौक है तो आप मेकअप में जाइए, बिल्कुल सिंपल रहती है तो बिल्कुल सिंपल रहिए। जैसे आप रहती हैं घर में, उठते बैठती हैं, वैसा ही रखिए अपना बिहेवियर, तब एक अच्छा हैप्पी रिलेशनशिप की शुरुआत की जा सकती है। बस ये थे कुछ tips jab ladke wale dekhne aaye. अगर आपको ये वाले tips अच्छे लगे हों, हेल्पफुल लगे हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा गर्ल्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। जिन लड़कियों की शादी की बात चल रही है या शादी तय होने वाली है, मुझे उम्मीद है कि आपकी शादी तय हो जाएगी। ये वीडियो देखने के बाद रिश्ता पक्का है, तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye, take care.